बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं class 10 physics में चैप्टर नंबर 14 current electricity के कंसेप्चुअल क्वेश्चन आपके लिए सॉल्व करता हूँ। हम इसको डिस्कस करते हैं। आपको शायद ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन थोड़े से मुश्किल लगें, लेकिन ये स्टैंडर्ड नोट्स हैं। अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो आपके बोर्ड में अच्छे मार्क्स आएंगे। थोड़ा सा शायद आपको ये डिफ़िकल्ट लगे, लेकिन जब मैं आपको समझाऊंगा तो आप फिर इसको इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं और फिर आप इसको याद भी कर सकते हैं। ये बात याद रखें कि कभी भी एग्जैक्टली क्वेश्चन याद करने की कोशिश ना करें, क्योंकि आगे जब हायर क्लासेस में आप जाएंगे तो टॉपिक्स ज़्यादा मुश्किल होते जाएंगे, आपका कोर्स ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा। तो कोशिश करें कि कंसेप्ट को अपने लैंग्वेज में लिखें। आप सारे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ते हैं तो इसका मतलब है कि आपको कुछ ना कुछ इंग्लिश आती है। सिंपल वर्ड्स में अपना जो कंसेप्ट है उसको एक्सप्रेस करें। आज का दौर कंसेप्ट का दौर है, अपने कंसेप्ट्स क्लियर करें, बात को समझने की कोशिश किया करें। रटे रटाए डिफिनीशन का कोई फ़ायदा नहीं है। कंसेप्ट्स क्लियर करें, उसके डिटेल को देखें, बुक्स देखें, इंटरनेट यूज़ करें, एक्स्ट्रा बुक्स देखें और फिर जो कुछ आपको नॉलेज मिले तो कोशिश करें कि उसको अपने वर्ड्स में लिखें। ये सबसे बेहतर मेथड है। चेक करने वाला भी इस बात को समझता है। जब आप अपने आप से क्वेश्चन लिखते हो तो वो समझ जाता है कि इसकी ये अपनी स्टडी है। अगर आप रटे रटाए नोट्स लिखते चले जाओगे, जब वो चेक करने वाला आपके पेपर देखेगा तो वो देखेगा कि तमाम नोट्स सेम है, एक ही जैसा कंटेंट है। तो इससे बचने के लिए आप आइडियाज़ को अपने वर्ड्स में एक्सप्रेस करें, समझें, समझने के बाद कोशिश करें कि अपने वर्ड्स में उसको एक्सप्रेस करें। कुछ दिन आप डिफ़िकल्टी महसूस करेंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आपको यह आसान लगने लगेगा। जब आप टीचर आपकी गलतियाँ निकालेगा, ग्रामेटिकली गलतियाँ होंगी, स्पेलिंग की गलतियाँ होंगी, वो भी निकल जाएंगी। अगरचे साइंस सब्जेक्ट में स्पेलिंग्स की और ग्रामर की इतनी अहमियत नहीं है, अहमियत है आपके कंसेप्ट की, आपको समझ में आना चाहिए। और वेस्टर्न वर्ल्ड जो इतनी ज़्यादा तरक्की कर गया है उसकी भी वजह यह है कि वो चीज़ों को समझ गए हैं। हम लोग बग़ैर समझे चीज़ों को याद कर रहे हैं और मार्क्स तो ले लेते हैं, लेकिन हम लोग कुछ प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ कर नहीं सकते, हम टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकते, हम साइंस में इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकते। तो इसके लिए आप चीज़ों को समझें। तो मैंने जो आपके लिए नोट्स लिखे हैं, आप इससे आइडिया कंसीव करें और फिर कोशिश करें कि इसको अपने वर्ड्स में लिखें। अब हम कंसेप्चुअल क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Conceptual question unit 14, current electricity, physics class 10. First question is, as water is made up of atoms having protons, positive charge and electron, negative charge, does water flowing through pipe carry electric current? Explain. Current को अगर डिफाइन किया जाए तो करंट है rate of flow of charge, यानी चार्ज के बहाव की रफ्तार, फ्लो। ये कंडक्टर है, इसमें ये चार्ज है, ये चार्ज जितनी तेज़ी के साथ फ्लो करेगा उतना ज़्यादा करंट हमें मिलेगा, क्योंकि चार्ज पर यूनिट टाइम एक सेकंड में इस क्रॉस सेक्शन एरिया से, इस जगह से या हर जगह से जितना चार्ज गुजरता है एक सेकंड में, हम कहते हैं कि यहाँ पे इतनी करंट है। अगर एक सेकंड में ज़्यादा चार्ज गुजर रहा है तो हम कहेंगे यहाँ करंट ज़्यादा है, क्योंकि current is rate of flow of charge, charge के बहाव की रफ्तार। अब ये है कि पानी जो है वो भी तो फ्लो करता है, उसमें तो चार्ज भी हमें पता है कि वाटर में एटम्स हैं, वो एटम फ्लो करते हैं, एच टू ओ ये फ्लो करता है, तो इसमें ऑक्सीजन भी एटम है, हाइड्रोजन भी एटम है, ऑक्सीजन में protons भी हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी हैं। तो जब ये फ़्लो करते हैं तो करंट क्यों प्रोड्यूस नहीं होती, यानी पानी जब फ़्लो करता है तो करंट क्यों प्रोड्यूस नहीं होता? तो देखिए, हमें पता है कि न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, इसके शेल्स में, ऑर्बिट्स में उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं और थ्री protons हैं, तो ये नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज है। तो ये एक दूसरे को बैलेंस करते हैं, यानी जब molecule of the water flow करता है तो उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, तो इस वजह से जब वाटर फ्लो करेगा तो करंट प्रोड्यूस नहीं होगी, क्योंकि एक न्यूट्रल मालिक्यूल फ्लो करता है, चार्ज फ्लो नहीं करता। अब आप इसको देख लें। Current is determined by the number of charge passing through a cross section of a conductor in 1 second. जैसे मैंने आपको बताया कि एक सेकंड में जितना चार्ज फ्लो करता है वो करंट है। क्रॉस सेक्शन का एरिया का मतलब है ये जो थिकनेस है ये क्रॉस में, इसको हम क्रॉस सेक्शन एरिया कहते हैं। एक सेकंड में, यानी ये समझ लें कि कंडक्टर के किसी भी पॉइंट से एक सेकंड में जो चार्ज फ्लो हो रहा है वही करंट को डिटरमिन करता है। In neutral state atom has same number of protons and electrons. Proton and electron has positive and negative charge of equal magnitude. क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों का चार्ज अपोजिट तो है लेकिन मैग्नीट्यूड में सेम है। So when water is flowing through pipe it has no charge, so no electric current is carrying by water in pipe. Now question 2. A car has two headlights. When the filament in one headlight burn out, the other headlight stay on. Are the headlights connected in series or in parallel? इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि एक कार के दो हेडलाइट्स होते हैं, सामने जो बल्ब होते हैं गाड़ी में, तो अगर एक का फिलामेंट जल जाता है और दूसरा बल्ब काम कर रहा है और एक बल्ब काम नहीं कर रहा क्योंकि उसका फिलामेंट जल गया है, तो ये जो दोनों बल्ब है ये सीरीज़ में कनेक्टेड है या पैरेलल में। देखें सीरीज़ में क्या होता है, ये बैटरी है प्लस एंड माइनस, ये करंट आ रही है, यहाँ एक बल्ब है, मैं इसको रेजिस्टेंस से शो कर रहा हूँ, यहाँ दूसरा बल्ब है। अब ये बल्ब जल जाता है, फ्यूज़ हो जाता है। तो देखें क्योंकि इन सीरीज़ कॉम्बिनेशन यहाँ पे एक ही रास्ता है करंट के फ्लो के लिए। जब इस बल्ब का फिलामेंट जल जाता है, फिलामेंट इस तरीके से एक जिग-जैग सी वायर होती है, तो जब ये फिलामेंट जल जाता है इसका मतलब है कि रास्ता टूट गया है।
यहाँ पे अगर आप इसको फिलामेंट समझ लें तो ये रास्ता टूट गया है, अब यहाँ से करंट फ्लो नहीं हो सकती। इसलिए सीरीज़ कॉम्बिनेशन में जब ये बल्ब फ्यूज़ हो गया है तो ये भी नहीं जलेगा। अगर ये ठीक है, ये फ्यूज़ हो जाता है, तब भी करंट फ्लो नहीं होगी, क्योंकि करंट के फ्लो होने के लिए सर्किट कंप्लीट होना चाहिए। यहाँ पे जब ये बल्ब फ्यूज़ हो गया है, इसका सर्किट टूट गया है, इसलिए यहाँ पे तब भी बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब आ जाए पैरेलल पे। पैरेलल में ये बैटरी है, ये प्लस एंड माइनस है, ये जंक्शन है। इस जंक्शन से एक वायर इस तरफ जाएगी, एक वायर इस तरफ आएगी। यहाँ पे भी बल्ब लगा हुआ है, यहाँ पे भी बल्ब लगा हुआ है। फिर ये कनेक्शन, ये दोनों बल्ब फिर इस दूसरे जंक्शन में मिलते हैं। आप इसको पॉइंट ए कह लें, इसको पॉइंट बी, और फिर ये वायर इस बैटरी के साथ कनेक्ट हो जाती है। करंट यहाँ से फ्लो होगी, जब इस जंक्शन पे पहुँचेगी तो दो ब्रांचेस में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। जब ये यहाँ से गुजरेगी फिर यहाँ पे I one और आई टू आएंगे और यहाँ पे कलेक्ट होके वापस आ जाएगा करंट I. तो यहाँ पे current I distributed in two branches. अगर ये बल्ब जल जाता है तो ये पाथ तो है, करंट इस तरफ से आएगी। अगर ये बल्ब जल जाता है तो पाथ तो इसके लिए है, इस साइड से आएगी, तो ये बल्ब जलेगा। इसका मतलब है कि ये जो कार है इसमें ये दोनों बल्ब पैरेलल कनेक्शन के साथ कनेक्टेड है। अब इसका आंसर देख लें। A car has two headlights. The filament of one burns out. एक filament जल जाता है। However, the other headlight stays on. We can immediately conclude, हम फ़ौरन नतीजा अखज़ कर लेते हैं, that the bulbs are not connected in series, कि ये बल्ब सीरीज़ में कनेक्टेड नहीं है। When the bulbs are connected in series, charges must flow through the filaments of both lights in order to have a complete circuit. तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर ये सीरीज़ में है तो फिर तो ये चार्ज दोनों फिलामेंट में से गुजरता और सर्किट कंप्लीट हो जाता। तो ये चार्ज दोनों बल्ब में से गुजरेगा तो हमारा ये सर्किट कंप्लीट होगा। Since the filament of second bulb is burn out, second bulb जो है उसका फिलामेंट जल गया है, charges will not be able to flow around the circuit. तो फिर सीरीज़ में चार्ज फ्लो नहीं कर सकता क्योंकि चार्ज के फ्लो के लिए एक ही पाथ है और वो बर्न आउट हो गया है, वो डैमेज हो गया है। And neither headlight will stay on, और एक भी हेडलाइट नहीं जलेगा। On the other hand if the bulbs are connected in parallel, अगर बल्ब पैरेलल में है, the current will split at the junction.
देखें ये जंक्शन है, इस यहाँ पे करंट आई स्प्लिट हो जाएगी I one और आई टू में। अगर ये डिफरेंट वाट के बल्ब है, अगर सेम वाट के बल्ब है तो आधा करंट इस तरफ आ जाएगा, आधा करंट इस तरफ आ जाएगा, तो यहाँ पे स्प्लिट हो जाएगा in two branches.
Charges will be able to flow through the branch of the circuit that contains the good bulb.
अगर ये बल्ब डैमेज है तो करंट इस गुड बल्ब से फ्लो होगा, अगर ये डैमेज है तो करंट इस बल्ब से फ्लो होगा। जब तक कि ये दोनों बल्ब फ्यूज़ ना हो जाएं, एक में से करंट फ्लो होगी और एक बल्ब जलता रहेगा।
And that headlight will stay on, और वो बल्ब जो ठीक है, जो गुड कंडीशन में है, वो जलता रहेगा। Notice that the order of bulbs does not matter in either case, the results are the same.
इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि फर्स्ट बल्ब बर्न आउट होता है या सेकंड बल्ब बर्न आउट होता है, दोनों कंडीशन में अगर एक बल्ब ठीक है तो वो बल्ब जलता रहेगा।
Question 3 is Quratulain needs a 100 ohm resistor for a circuit, but she has a box of 300 ohm resistors. What can she do?
कुरतलेन एक स्टूडेंट है, उसे सर्किट में 100 ओम का रेजिस्टेंस लगाना है। उसके पास जो रेजिस्टर्स हैं वो 300 ओम्स के रेजिस्टर्स हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल उसके पास 3 रेजिस्टर्स हैं 300 ओम्स के। वो चाहती है 100 ओम रेजिस्टर। तो अगर हम इन रेजिस्टर्स को सीरीज़ में लगाएं, देखें R is equal to R one plus R two plus R three, तो R is equal to 300 ohm plus 300 ohm plus 300 ohms.
तो इससे आता है 900 ओम्स। यानी इन तीनों रेजिस्टर को अगर सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया जाए तो फिर तो 900 आता है। हमें मालूम है कि अगर पैरेलल में रेजिस्टेंस को कनेक्ट किया जाए तो उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस रिड्यूस हो जाता है। जिस तरह देखें वन बाय आर, ये पैरेलल रेजिस्टेंस का फार्मूला है, one by R one plus one by R two plus one by R three, one by three hundred plus one by three hundred plus one by three hundred. इसका एलसीएम आएगा 300, ऊपर आ जाएगा वन प्लस वन प्लस वन। जिस तरह लोग एलसीएम निकालते हैं, one plus one plus one, three divided by three hundred, यानी हमारे पास इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया one by R is equal to three by three hundred, three one are three and three hundred are three hundred. One by R is equal to one by hundred, यानी आर इज इक्वल टू हंड्रेड। देखें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमारे पास हंड्रेड ओम आ गया। अगर हम इन तीनों रेजिस्टर को थ्री थ्री हंड्रेड इस तरह पैरेलल में कनेक्ट कर दें, एक ये, ये दूसरा रेजिस्टर, ये तीसरा रेजिस्टर, प्लस एंड माइनस, ये आर वन, ये आर टू और ये आर थ्री। तो जब हम इन तीनों रेजिस्टर्स को इस तरह पैरेलल में कनेक्ट करेंगे तो इसका जो रिजल्टेंट आएगा, यानी इसका जो इफेक्ट होगा ये हंड्रेड ओम का होगा। कनेक्ट तो नाइन हंड्रेड ओम के रेजिस्टर है, लेकिन उसका जो इफेक्ट होगा इस सर्किट के ऊपर वो हंड्रेड ओम का होगा। इसलिए कुर्रतुलैन को इन रेजिस्टर्स को पैरेलल में कनेक्ट कर देना चाहिए। Answer is what Qurratulain is supposed to do is decrease the total resistance. Qurratulain को इस रेजिस्टेंस को डिक्रीज करना है। If she connects the resistor in series, they will only increase the total resistance. जैसा कि अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि अगर ये रेजिस्टर्स कुर्रतुलैन सीरीज़ में कनेक्ट करे तो फिर तो ये 900 ओम्स का रेजिस्टर्स बन जाएगा। इसलिए however if she connects them in parallel with one another then they decrease the total resistance. Three three hundred ohms resistors in parallel will combine to have a total of hundred ohms of resistor.
और बाकी ये मैंने यहाँ पे प्रूफ कर दिया है, आप इससे इसको यहीं से देख लें। आखिर में हमारे पास जो रिजल्टेंट आएगा वो 100 ओम का आएगा। Question 4 is, a number of light bulbs are connected to a single power outlet. Will they provide more illumination when connected in series or in parallel? Why? Question ये है कि हमारे पास बल्ब है, नंबर ऑफ बल्ब्स है, कई बल्ब है। इनको अगर हम किसी आउटलेट के साथ, किसी एनर्जी सोर्स के साथ कनेक्ट करें, फॉर एग्ज़ाम्पल बैटरी के साथ हम कनेक्ट कर दें, तो किस तरह कनेक्ट करें, सीरीज़ में या पैरेलल में, कि हमें ज़्यादा रोशनी मिले। तो देखिए पावर का फार्मूला जो है वो आपके पास है P is equal to V square by R. Power depend करता है वोल्टेज पे और रेजिस्टेंस पे। रेजिस्टेंस डिनोमिनेटर में है, डिनोमिनेटर में जितनी वैल्यू बड़ी होगी पावर कम होगा। वोल्टेज कांस्टेंट है, क्योंकि अगर एक बैटरी से करंट आ रहा है तो उस, वो 12 वोल्ट की बैटरी है, उसका वोल्टेज 12 ही होगा। तो अब आप देखें, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल वोल्टेज 10 है, 10 का स्क्वायर लें, रेजिस्टेंस आपके पास 25 है, तो 10 स्क्वायर क्या आएगा, 100 और 25। 100 को 25 पे डिवाइड करें तो 4 आता है। अगर आप रेजिस्टेंस बढ़ा दें, यानी 10 स्क्वायर रेजिस्टेंस आप कर दें 50, तो 10 square 100 divided by 50, 100 divided by 50 is 2। देखिए जब आपने रेजिस्टेंस इंक्रीज़ कर दिया तो पावर कम हो गया। अब आप देखें आपके पास सीरीज़ कॉम्बिनेशन का फार्मूला ये है, R is equal to R one plus R two plus R three. ये सीरीज़ कॉम्बिनेशन है, इसमें जितने आप ऐड करेंगे उतना रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। ये है सीरीज़ कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन का फार्मूला ये है, one by R, one by R one plus one by R two plus one by R three. इसमें जितने रेजिस्टेंस बढ़ते चले जाएंगे तो इससे जो आंसर आएगा वो छोटा आएगा, क्योंकि यहाँ पे वन बाय आर है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हम इन बल्ब्स को पैरेलल में कनेक्ट कर दें,
तो हमें ज़्यादा पावर मिलेगी और इस वजह से बल्ब की जो इल्यूमिनेशन है, बल्ब जो ग्लो करेंगे वो ज़्यादा ग्लो करेंगे। लेकिन अगर हम इसको सीरीज़ में कनेक्ट कर दें तो जितने बल्ब ज़्यादा होते जाएंगे वो डिम होते जाएंगे। इसलिए बेहतर तरीका ये है कि आप बल्ब को पैरेलल में कनेक्ट करें।
अब आप देखें इसका answer. A number of bulbs are to be connected to a single electrical outlet. The bulbs will provide more brightness when they are connected in such a way that their power output is greatest.
यानी हमें इस तरीके से कनेक्ट करना चाहिए कि उसका जो पावर आउटपुट है वो ग्रेटेस्ट हो, सबसे ज़्यादा हो। तो पावर सबसे ज़्यादा कब होगा? जब ये पैरेलल में कनेक्टेड हो। यही आप यहाँ पे आपको मैंने बता भी दिया है कि जितनी वैल्यू आप देखें बढ़ाएंगे नीचे तो पावर कम होता चला जाएगा।
Since the voltage at the outlet is constant,
हमारे पास जो भी सोर्स है उसका वोल्टेज तो कांस्टेंट है, और बैटरी है 12 वोल्ट की तो उसका वोल्टेज तो कांस्टेंट रहेगा।
The power delivered by the bulbs is given by equation P is equal to V square by R.
तो पावर का फार्मूला तो ये है P is equal to V square by R,
where R is the equivalent resistance of the combination of light bulbs.
इसमें ये R क्या है? ये इक्विवेलेंस रेजिस्टेंस है। तो ये देखें, ये आपके पास सीरीज़ का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है और ये पैरेलल का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है।
When the light bulbs are connected in series, their equivalent resistance is given by the equation RS, S means series, यानी वो रेजिस्टेंस जो सीरीज़ में कनेक्टेड है उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा R1 plus R2 plus R3।
जिस तरह मैंने आपको यहाँ पे बताया है, आप इसके साथ S भी लिख सकते हैं।
When the light bulbs are connected in parallel, their equivalent resistance is given by equation.
अगर पैरेलल में है तो फिर ये इक्वेशन होगी वन बाय आर, यहाँ पे इसके साथ पी लगा लें, one by R one plus one by R two plus one by R three.
Clearly the equivalent resistance will be less when the bulbs are connected in parallel.
तो यहाँ से देखें हमें पता लगता है कि यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लेस होगा, ये क्योंकि ये रिसिप्रोकल में है तो पावर ज़्यादा होगी।
From equation P is equal to V square by R, ये जो इक्वेशन हमने लिखी है इससे हमें पता लगता है we can conclude that the power output will be greatest and the light bulbs will provide more brightness when they are connected in parallel.
तो पैरेलल में अगर बल्ब कनेक्टेड हो तो हमें ज़्यादा ब्राइटनेस मिलेगी। Question 5 is explain why light bulbs almost always burn out just as they are turned on and not after they have been on for some time. ये उन बल्ब्स की बात कर रहे हैं जो अब हमारे इतना यूज़ में नहीं है। जो, जो गिलास के बल्ब है, जो इस तरीके, जो इस तरह फिलामेंट में लगे होते हैं। ये देखें, इस तरह बल्ब होता है, इसके यहाँ पे प्लस और माइनस होते हैं, यहाँ से यहाँ पे दो कनेक्शन होते हैं। जब हम इसको होल्डर पे लगाते हैं तो एक से इस तरह करंट जाती है, यहाँ पे ये फिलामेंट लगा होता है और दूसरे से वापस आती है। ये बल्ब कहा जा रहा है कि ये बल्ब अक्सर उस वक्त फ्यूज़ होते हैं जब आप इसको ऑन करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ये बटन है ऑन ऑफ का, जो ही आप इसको प्रेस करते हैं कभी-कभी एकदम जल जाता है। एक दफ़ा ये ग्लो कर ले, आपने ऑन किया और ये ग्लो हो गया, फिर ये नहीं ब्लो आउट होता, फिर ये फ्यूज़ नहीं होता। ये इस वक्त क्यों फ्यूज़ होता है? जो ही आप इसको, जो ही आप इसको ऑन करते हो ये बर्न आउट हो जाता है। तो इसकी बेसिक वजह ये है कि ये जो बल्ब है इसको हम इनकंडेंसेंट बल्ब कहते हैं। इनकंडेंसेंट का मतलब है ये बल्ब जो हमें रोशनी देता है वो हीट से देता है। जब इसमें से करंट गुजरती है तो इसका ये जो टंगस्टन वायर है, ये जो फिलामेंट है, ये टंगस्टन एलिमेंट से बना है। ये टंगस्टन जो है इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है, तो जब इसमें से इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं तो क्योंकि इसमें से इलेक्ट्रॉन मुश्किल से गुजरते हैं इसलिए रेजिस्टेंस प्रोड्यूस होता है और रेजिस्टेंस की वजह से हीट प्रोड्यूस होती है और वो हीट इतनी ज़्यादा होती है कि ये फिलामेंट ग्लो करने लगता है और हमें लाइट मिलती है। अब ये बहुत थिन फिलामेंट होता है। जो ही हम इस बटन को ऑन करते हैं इसमें से बड़ी तेज़ी के साथ इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं। इसमें से हमें पता है कि रेजिस्टर्स के हीट होने के साथ साथ रेजिस्टेंस बढ़ता है। जब ये इस वक्त ग्लो नहीं कर रहा तो ये कूल है, ठंडा है। जो ही हम इसको ऑन करेंगे तो बड़ी तेज़ी के साथ इसमें से इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं और हमें रोशनी मिलती है। जब ये बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाता है तो इसका ये जो filament है ये वीक हो जाता है। तो इतनी तेज़ी से जब इसमें से इलेक्ट्रॉन्स गुजरते हैं शुरू में, क्योंकि यहाँ पे अभी रेजिस्टेंस बहुत कम है, वायर जो है ये टंगस्टन वायर अभी कोल्ड है, इस वजह से रेजिस्टेंस कम है और बड़ी तेज़ी के साथ इसमें से इलेक्ट्रॉन गुजरने की कोशिश करते हैं। तो वो जो एक झटका सा लगता है, जो इसकी स्पीड है, उसकी वजह से ये बल्ब जो है कभी-कभी उस, उसकी जो पल्स है, इंस्टेंट मोशन है, वो जो दिक्का है, वो इस, ये फिलामेंट उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता और ये ब्लो आउट हो जाता है। हाँ, एक दफ़ा ये इलेक्ट्रॉन इसमें से गुजरना शुरू हो जाए और ये हीट अप हो जाए तो फिर इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और इलेक्ट्रॉन्स की स्पीड कम हो जाती है। फिर इसका, इसका बर्न आउट होना, इसका फ्यूज़ होना मुश्किल होता है। तो शुरू में क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ इलेक्ट्रॉन इसमें से गुजरते हैं और वो इलेक्ट्रॉन तेज़ गुजरने की वजह से ये फिलामेंट कभी-कभी मेल्ट हो जाता है, वो इसके इलेक्ट्रॉन्स की स्पीड को बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो ये फ्यूज़ हो जाता है। तो इसकी बेसिक वजह ये है। A conventional filament bulb, conventional का मतलब ये आम बल्ब जो हम लोग यूज़ करते थे, uses a thin tungsten resistance wire. अभी मैंने आपको बताया कि इसमें क्या होता है, टंगस्टन की वायर होती है जिसमें रेजिस्टेंस होती है और वो रेजिस्टेंस इतनी ज़्यादा होती है कि हीट प्रोड्यूस होती है और वो हीट इस फिलामेंट को ग्लो करता है। That glows white hot when electrical current is flowing. जब इस रेजिस्टेंस में से करंट गुजरती है तो हीट प्रोड्यूस होती है और ये ग्लो करने लगता है। However, the resistance of this wire increases with temperature. जैसे जैसे टाइम गुजरेगा इसमें हीट प्रोड्यूस होती जाएगी, हीट रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करेगा और करंट फिर स्लो डाउन होता चला जाता है, लेकिन हीट अप होने की वजह से इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। This means that the filament has a lower resistance when cold than it has when hot. इसका मतलब है कि फिलामेंट का रेजिस्टेंस कम होगा जब ये कोल्ड होता है और इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा जब ये हॉट हो जाता है। कंसीक्वेंसली नतीजा ये निकलता है, when the filament is cold it passes a much higher current. जब फिलामेंट ठंडा होगा तो इसमें से बहुत करंट गुजरेगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स आसानी के साथ कम रेजिस्टेंस में से फ्लो होते हैं।
Then while running hot, इसके मुकाबले में जब ये गर्म हो जाता है, यानी फिलामेंट के गर्म होने से पहले इसमें से करंट बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ गुजरती है। This initial current pulse is sufficient to melt a filament. ये जो शुरू में करंट तेज़ी के साथ गुजरती है, ये पल्स यानी ये जो करंट का एक धचका सा लगता है इसको टू मेल्ट अ फिलामेंट, तो हो सकता है कि इस इनिशियल करंट की वजह से ये फिलामेंट मेल्ट हो जाए, which is old and weakened, क्योंकि टाइम के साथ साथ ये पुराना हो जाए और इसका फिलामेंट वीकेंड हो जाए तो ये थिनर हो जाता है, पतला हो जाता है और फिर ये इस इन इलेक्ट्रॉन्स के फ़्लो को बर्दाश्त नहीं करता। इसी वजह से ये शुरू शुरू में जब हम इसे ऑन करते हैं तो ये जल जाता है। Question 6 is explain why it is possible for birds to perch safely on high tension wires without being electrocuted. आप लोगों ने देखा होगा कि बर्ड्स बिजली की तारों पर बैठते हैं और उनको करंट नहीं लगता। कुछ कहते हैं कि इनके लेग्स में ब्लड नहीं होता, तो ये आप बायो जो पढ़ते हैं उनको पता है कि ब्लड इनके लेग्स में भी होता है, जिस तरह हमारे लेग्स में होता है। इसकी वजह क्या है कि ये इलेक्ट्रोक्यूटेड नहीं होते, इनको करंट नहीं लगती। बेसिक रीज़न क्या है? देखें, जिस तरह वाटर फ्लो करता है हाई लेवल से लो की तरफ, हीट फ्लो करती है हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ, इसी तरीके से करंट भी फ्लो करेगा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। ये वायर इस तरह फोर वायर्स होती हैं, आपको पता होगा फोर वायर होती है, इसमें ये थ्री लाइव होती है और ये एक न्यूट्रल होती है। यानी इन तीनों में से करंट आती है और इसमें से करंट फिर वापस जाएगी। तो हमारे घरों को जो करंट मिलेगी उसमें से एक वायर यहाँ से लेते हैं और एक वायर यहाँ से न्यूट्रल से लेते हैं। तो एक कनेक्शन इस लाइव वायर, वायर से लेंगे, यहाँ से, यहाँ से या यहाँ से, और एक लेंगे यहाँ से न्यूट्रल वायर से। अब यहाँ पे देखें ये बर्ड बैठी हुई है, ये उसके मैं सिर्फ लेग्स बना देता हूँ। इस वायर में से फॉर एग्ज़ाम्पल 220 वोल्ट गुजर रहा है, यहाँ पे भी 220 वोल्ट है। तो इन दो लेग्स के दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, यानी एनर्जी डिफरेंस क्या है? देखें 220 वोल्ट माइनस 220 वोल्ट, तो पोटेंशियल डिफरेंस 0 वोल्ट है। इन दोनों लेग्स के दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो है, यानी करंट इस बॉडी में से गुजर ही नहीं सकती।
बॉडी में से तब करंट गुजरेगी जब इसका एक लेग हाई पोटेंशियल पे हो और एक लो पे हो। अगर इस तरह हो कि ये उड़ते वक्त इसके पर खुल जाए और एक 220 के ऊपर इसका विंग आ जाए और एक ज़ीरो के ऊपर आ जाए, तो फिर आप इन दोनों के दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस देखें 220 वोल्ट और ये इसका न्यूट्रल वायर का ज़ीरो वोल्ट होता है। 220 वोल्ट माइनस ज़ीरो वोल्ट से आएगा 220 वोल्ट। अब यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो 220 वोल्ट का है। इस वक्त इन दोनों लेग्स के दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो है। एनर्जी करंट अपने लिए लो रेजिस्टेंस का पाथ चूज़ करेगी। इस बर्ड में या हम इंसानों का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है और इस वायर का रेजिस्टेंस बहुत कम है, क्योंकि इस, ये तो कंडक्टर है, इस वजह से करंट ये पाथ चूज़ करेगी, इस पाथ को चूज़ नहीं करेगी और ना कर सकती है, क्योंकि हम इसमें इतनी एनर्जी नहीं है कि इस बॉडी में से गुज़र सके। इस बॉडी में से गुज़रने के लिए इसको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। जिस तरह पानी अगर एक लेवल के ऊपर है तो वो फ्लो नहीं करेगा, एक लेवल हाई होना चाहिए, एक लेवल लो होना चाहिए। हीट फ्लो करेगी जब एक बॉडी हॉट होगी, एक बॉडी कोल्ड होगी। सेम टेम्परेचर पे हीट फ्लो नहीं करती, सेम लेवल पर वाटर फ्लो नहीं करता, सेम पोटेंशियल पे करंट फ्लो नहीं करती। अगर इसके ऊपर कोई इंसान भी खड़ा हो जाए, कोई और एनिमल खड़ा हो जाए, उसको भी करंट नहीं लगेगा, क्योंकि potential difference is zero, energy difference is zero, current can not pass through this bird's body unless the potential difference between two legs is different. अब इसका आंसर देख लें। Electric current flows from higher potential to low potential. जिस तरह मैंने आपको बताया, always use the path of least resistance, और फ्लो के लिए लीस्ट रेजिस्टेंस चूज करेगी। देखें ये रेजिस्टेंस, इसका तो रेजिस्टेंस, बर्ड्स का रेजिस्टेंस तो बहुत ज़्यादा है, बॉडी, इंसानी बॉडी का रेजिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा है, इस वायर का रेजिस्टेंस बहुत कम है।
तो करंट अपने लिए लीस्ट रेजिस्टेंस वाला पाथ चूज़ करेगी, करंट फ्लो के लिए ग्रेटर रेजिस्टेंस वाला पाथ चूज़ नहीं करेगी।
As long as both of the bird's feet are on the same wire of same voltage, the bird is safe. जब बर्ड के दोनों फीट एक ही वायर पे है जिनका वोल्टेज भी सेम है, जो सेम वोल्टेज की है तो करंट फ्लो नहीं होगी। The bird is safe, the current can not enter the body, it stay in the wire on the path of least resistance. If the bird has one foot on wire and the other on the ground or on different wire with less voltage,
जिस तरह मैंने आपसे कहा कि एक वायर में हाई वोल्टेज हो और एक में लेस,
तब बर्ड जो है उसको करंट लगेगा। The bird would electrocuted. The electricity would pass through the bird on its way. तो फिर इलेक्ट्रिसिटी उस बर्ड में से गुजरेगी क्योंकि बर्ड इस करंट के रास्ते में आ गई है। From high voltage line to the low voltage line और द ग्राउंड, क्योंकि बर्ड अब हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज या ग्राउंड के रास्ते में आ गई है, तो अब करंट जो है उस बर्ड की बॉडी में से गुजरेगा। Question 7 is an electrician working on live circuits wear insulated shoes and keeps one hand behind his or her back. Why? यहाँ पे भी देखें वही बेसिक कंसेप्ट है, सर्किट कंप्लीट नहीं होना चाहिए। जब सर्किट कंप्लीट होगा तो फिर हमें इलेक्ट्रिक शॉक लगेगा। हाई इंसुलेटेड शूज़ जब इलेक्ट्रीशियन पहनेगा तो करंट उसकी बॉडी से फ्लो होकर ग्राउंड की तरफ नहीं जाएगी। जब वो लाइव वायर के साथ इस तरह काम कर रहा होता है तो देखें लाइव के साथ तो वो कनेक्टेड है। अब ये सर्किट कंप्लीट तब होगा जब ज़मीन के ऊपर उसके पाँव होंगे और करंट हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ जाएगी, क्योंकि ग्राउंड जो है वो लो पोटेंशियल पे होता है, उसको हम ज़ीरो पोटेंशियल पे कंसिडर करते हैं। तो इस लिए वो बहुत हैवी शूज़ पहनता है, हाई रेजिस्टेंस शूज़ पहनता है, ताकि करंट फ्लो ना हो सके, सर्किट कंप्लीट ना हो सके। ऑर्डिनरी शूज़ जो होते हैं वो इतने ज़्यादा रिलायबल नहीं होते। दूसरा ये है कि जब वो काम कर रहा होता है, देखें ये लाइव वायर के ऊपर, तो ये लाइव वायर के साथ तो वो कनेक्टेड है, शूज़ भी उसने पहने हुए हैं। ये दूसरा हाथ जो है अगर ये कहीं पे बॉडी के साथ कनेक्ट हो गया, ज़मीन के साथ लग गया, इस दीवार के साथ लग गया, तब भी सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। तो वो कोशिश करता है कि इस तरह वो अपने बैक के साथ पीछे अपना दूसरा हाथ कर दे, ताकि उसका ये दूसरा हाथ कहीं एक्सीडेंटली किसी बॉडी के साथ टच ना हो जाए, इसलिए वो इस तरह करता है।
Insulated shoes keep the electrician insulated from the ground. जिस तरह मैंने आपको बताया कि ये इलेक्ट्रीशियन जो इंसुलेटेड शूज़ पहनता है तो वो इसको ग्राउंड से आइसोलेटेड कर देता है, अलहदा कर देता है। होपफुली मेकिंग हायर रेजिस्टेंस, इसकी वजह से
हायर रेजिस्टेंस क्रिएट होगा in a circuit that would connect him to ground, यानी जो उसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर रहा है तो उस रास्ते में हायर रेजिस्टेंस प्रोड्यूस हो जाता है जब वो शूज़ पहनता है। The higher resistance would result in a low current. तो जब रेजिस्टेंस हाई होगा तो करंट कम होगी। The same person keeps one hand behind his or her back. तो और दूसरा काम वो ये करता है कि अपने एक हाथ को बैक पे ले जाता है, पीछे रख लेता है। Basically he can touch one wire that is live, क्योंकि वो एक वायर के साथ काम कर रहा है, वो लाइव है। As soon as he touch ground or a second wire he complete the circuit. अगर वो ग्राउंड के साथ दूसरे हैंड को टच कर दे या किसी दूसरे वायर के साथ तो सर्किट कंप्लीट हो जाएगा।
Allowing energy to flow through his body.
If he touch a live wire and a ground with different hand, he in this way complete the circuit and the electric jolt will pass through his arms, chest and right through the heart, which can kill him. तो इसलिए वो अपना एक हैंड जो है वो बैक पे रखता है। Question 8 is explain why it is dangerous to turn on a light bulb when you are in a bath tub. जब हम बाथ टब में होते हैं, जब हमारे हाथ गीले होते हैं, तो हमें कहा जाता है कि स्विच को हाथ ना लगाएं। आपने अगर देखा हो ड्रायर के ऊपर लिखा होता है कि आप इसे वॉशरूम में ना लेकर जाएं। इसकी क्या वजह है? हमें पता है कि हमारी बॉडी ELECTRICITY कंडक्ट कर सकती है अगर हम सर्किट कंप्लीट कर दें। अगर हम बटन को हाथ लगाएं और उसमें करंट हो तो वो हमारी बॉडी के थ्रू अर्थ की तरफ जाएगी, क्योंकि हाई पोटेंशियल से लो की तरफ जाती है। लेकिन वेट स्किन जो है, गीला, गीली बॉडी जो है, गीला स्किन जो है, वो ज़्यादा करंट फ्लो करती है। ड्राई बॉडी का रेजिस्टेंस थाउजेंड टाइम ज़्यादा है वेट बॉडी से। इसलिए अगर हम बाथिंग टब में हो और किसी बटन को हाथ लगाते हैं और उसमें करंट हुई तो वो हमें ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगी बनिस्बत इसके कि हमारी बॉडी खुश्क हो, ड्राई हो। इस वजह से प्रिकॉशंस के तौर पे, सेफ्टी के तौर पे कभी भी गीले हाथ से बटन को या किसी अप्लायंसेस को हाथ नहीं लगाना चाहिए, उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। Because water is a good conductor of electricity, क्योंकि ये प्योर वाटर नहीं होता, उसमें मिनरल्स होते हैं, इस वजह से Water is a good conductor of electricity. If you touch a button with wet hands, you become part of a short circuit. Short circuit हो जाता है। शॉर्ट सर्किट का मतलब यही है कि आपने जब बटन को हाथ लगाया तो अब आप ज़मीन के साथ कनेक्ट हो गए हैं, आप फ़ौरन करंट जो है वो आपकी बॉडी में से गुज़र जाएगी। ये इसको शॉर्ट सर्किट कहा जाता है, जिसमें कोई एनर्जी यूज़ नहीं हो रही, इलेक्ट्रिक बटन से सीधा आपकी बॉडी के से गुज़र के ज़मीन की तरफ जाती है, इसको शॉर्ट सर्किट कहते हैं। Become part of a short circuit, the current flow would flow a pathway through you. तो करंट आपके रास्ते जाएगी। The water and to ground, पानी से होते हुए ज़मीन तक। Electrocution would be the result, और नतीजन आपको शॉक लगेगा। Water carries electricity efficiently, but if two mix, the result can be deadly. So the wa-, so the bathroom is possibly the most dangerous room in the house when it comes to electrical safety. The consequences of the electric shock are far more severe in a bathroom or shower room as wet skin reduces the body's resistance. Wet skin से रेजिस्टेंस ऑफ द बॉडी कम हो जाता है और करंट ज़्यादा बेहतर तरीके से फ्लो हो सकती है। Question 9, explain circuit breaker, fuses and switches are installed to live wire. Circuit breakers आपने घर में देखे होंगे, एक बटन से होते जिसको आप अगर आप अपने घर की बिजली बंद करना चाहते हैं तो आप सर्किट ब्रेकर यूज़ करते हैं। या फ्यूज़ेस होते हैं, जब किसी अप्लायंसेस में ख़राबी आती है तो वो फ्यूज़ मेल्ट हो जाता है और सर्किट टूट जाता है, जिस वजह से हम और हमारे अप्लायंसेस सेफ रहते हैं। इसी तरीके से जो बटन होते हैं, ऑन ऑफ के बटन, स्विचेस होते हैं, ये लाइव वायर में लगाए जाते हैं, न्यूट्रल वायर में नहीं लगाए जाते। अब आप देखें यहाँ पे आपने, ये आपके पास एक अप्लायंसेस है, रेफ्रिजरेटर है फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने इसको कनेक्ट किया हुआ है वायर के साथ, तो आप फ्यूज़ यहाँ लगाएंगे लाइव वायर के साथ, ये न्यूट्रल वायर है जिससे करंट जा रही है। लाइव वायर के साथ जब आप इस रेफ्रिजरेटर के फ्यूज़ को कनेक्ट करेंगे या बटन को कनेक्ट करेंगे तो देखें जो ही आप इस अप्लायंसेस में कोई ख़राबी आएगी तो ये जगह मेल्ट हो जाएगी और करंट का आना बंद हो जाएगा और इस वजह से ये सेफ़ रहेगा, यहाँ में शॉक नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने यहाँ पे कनेक्ट नहीं किया, लेकिन अगर आपने फ्यूज़ यहाँ पे कनेक्ट किया है तो अब इसका क्या फ़ायदा होगा? करंट तो देखें इसमें आ रही है, अगर इसमें कोई ख़राबी हुई और आपने इसको हाथ लगाया तो ये सर्किट आप की वजह से कंप्लीट हो जाएगा, आपकी बॉडी में से करंट गुजर के ज़मीन की तरफ जाएगी, यानी आप न्यूट्रल वायर का काम सर अंजाम देंगे, आप न्यूट्रल वायर बन जाएंगे। इस वजह से इस फ्यूज़ को, इस सर्किट ब्रेकर को लाइव वायर में लगाना चाहिए, ताकि जब आप इस फ्यूज़ को निकाल लें या आप इस बटन को ऑफ कर दें तो फिर इसमें, इस अप्लायंसेस में करंट नहीं आ रही होगी।
Switches and fuses must be fitted onto the live wire so the opening it will disconnect the appliances from the high voltage live wire. यानी लाइव वायर से वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। If the switch is placed in a neutral wire, अगर हमने इस स्विच को न्यूट्रल वायर के साथ लगाया, यानी जब आप इसको ओपन कर देते हैं, स्विच ओपन का मतलब होता है कि जब आप बटन ऑफ कर देते हैं, ऑन ऑफ का जो बटन होता है ऊपर की तरफ ऑफ होता है, नीचे की तरफ ऑन होता है, जब आप बटन को ऑफ कर देते हैं तो अप्लायंसेज डिस्कनेक्ट हो जाता है, उसमें फिर करंट नहीं आती।
The electric appliances is still connected to the high voltage live wire even when the switch is opened or fuse is blown.
अगर हमने बटन को, फ्यूज़ को, सर्किट ब्रेकर को न्यूट्रल वायर के साथ कनेक्ट किया है और वो ब्लोन हो जाए, वो फ्यूज़ हो जाए, वो फ्यूज़ मेल्ट भी हो जाए, तब भी अप्लायंसेस में करंट आएगा। This may cause the user to get an electric shock if he touches the live wire accidentally.
तो अगर यूज़र ने लाइव वायर को एक्सीडेंटली टच किया तो उसे शॉक लगेगा। इसलिए जब भी हम स्विचेस को, फ्यूज़ेस को, सर्किट ब्रेकर्स को कनेक्ट करेंगे तो वो हम लाइव वायर के साथ कनेक्ट करेंगे। घरों में रेड कलर की जो वायर होती है वो अक्सर लाइव वायर होती है और ब्लैक जो वायर है वो न्यूट्रल वायर होती है। तो ये तमाम हमारे CONCEPTUAL QUESTION थे। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आए होंगे और आप इसको अच्छे तरीके से याद करेंगे।